हाँ तो प्रिय सज्जनों, आज आपकी सेवा में ये किस्सा बागपत काण्ड का दूसरा भाग पेश करता हूँ। जैसे कि आप पहली कैसेट में सुन चुके हैं कि जगबीर सिंह वकील की पुलिस वालों ने काफी पिटाई की। दुनिया में माया त्यागी का शोर मच जाता है। चौधरी चरण सिंह माया त्यागी से मिलने के लिए साकल पूठी जाते हैं, लेकिन चौधरी चरण सिंह को माया त्यागी साकल पूठी में नहीं मिलती है। तो चौधरी चरण सिंह माया त्यागी से मिलने के लिए अस्पताल में जाते हैं और पूछताछ करते हैं। तो माया त्यागी रोकर क्या कहती है?
मेरे साथ में अनहोनी करी इन दुष्टों ने आज, मेरा राम रूठ गया, लूट ली मेरी लाज। मेरे साथ में अनहोनी ने आज मेरा राम रूठ गया, लूट ली मेरी लाज। मेरा राम रूठ गया, लूट ली मेरी लाज। बाण की थी शादी जिसमें आज घर से ब्याई थी, चीज थी जरूरी कुछ मैं भूल घर पे आई थी। बागपत के बीच आके मन ये गाड़ी रुकवाई थी। बागपत के बीच आके मन ये गाड़ी रुकवाई थी। पतिदेव को समझाई मन लगा सभी अंदाज, मेरा राम रूठ गया, लूट ले मेरी लाज। मेरा राम रूठ गया, लूट ले मेरी लाज।
अकेली ने छोड़ पिया जी पहुंच गए थे शहर में, कोई ना समीपी मेरा मैं समझा थी किस गैर ने। दुष्ट नीच ठोकर मारे आके मेरे पैर में, दुष्ट नीच ठोकर मारे आके मेरे पैर में। जिंदगानी मेरी फंसी कहर में, सुनती नहीं आवाज, मेरा राम रूठ गया लूट लई मेरी लाज, मेरा राम रूठ गया लूट लई मेरी लाज। मेरे साथ में पापी फिर बात करे थे बेढंगी, रक्षक फिर भक्षक बन के करने लगे ज्यादा तंगी। मुआई बकवास करे थे कहने लगे थे अर्धंगी वे, मुआई बकवास करे थे कहने लगे थे अर्धंगी। चौराहे पे कर दी नंगी, देखे सभी समाज हो, मेरा राम रूठ गया लूट लई मेरी लाज हो, मेरा राम रूठ गया लूट लई मेरी लाज। तेजपाल भाटी इज्जत सबके स्यामी तार दई, रो रो के मैं हुई बावड़ी कर जिंदगी बेकार दई। दुष्ट नीच हत्यारों ने फिर पति के गोली मार दई, दुष्ट नीच हत्यारों ने फिर पति के गोली मार दई। इब्रोवण की कार दई, विक्रम सिंह खुल गया राज हो, मेरा राम रूठ गया लूट लई मेरी लाज, मेरा राम रूठ गया लूट लई मेरी लाज। मेरे साथ मैं अनहोनी करी इन दुष्टों ने आज, मेरा राम रूठ गया लूट लई मेरी लाज, मेरा राम रूठ गया लूट लई मेरी लाज।
हाँ तो प्रिय सज्जनों, उसी समय चौधरी चरण सिंह श्री राजनारायण जी से मिलते हैं और उन्हें माया त्यागी के वाक्य से अवगत कराते हैं तथा एक सभा को संबोधित करते हुए क्या कहते हैं। भाग देश का फूट लिया, आज किस्मत पड़ के सोई रे, खुद रक्षक भक्षक बन गए और बन लिए देश द्रोही। भाग देश का फूट लिया, आज किस्मत पड़ के सोई रे, खुद रक्षक भक्षक बन गए और बन लिए देशद्रोही। अक्षर गंदे मर्यादा दई तोड़ सबीले, पड़े पाप के फंदे, एक अबला की लाज लूट के हुए इसक में अंधेरे, एक अबला की लाज लूट के हुए इश्क में अंधे। चोर बाजारी के फंदे में, चोर बाजारी के फंदे में कमी करना कोई रे, खुद रक्षक भक्षक बन गए और बन लिए देशद्रोही।
देश की नैया डूब रही और भंवर बिचाले जान लगी, खैर खेत की मत जानो जब बाढ़ उसी ने खान लगी। पाप में नीयत बदल गई और धर्म कर्म पे आन लगी, तन मन धन सरे आम लुटे इब उल्टी गंगा बहन लगी। तन मन धन सरे आम लुटे अब उल्टी गंगा बहन लगी। इब स्याही म्हारी श्यान लगी रे, इब स्याही म्हारी श्यान लगी, अब नाड़ तले न गोई रे। खुद रक्षक भक्षक बन गए और हो लिए देशद्रोही। अत्याचारी पैदा हो गए डगमग देश रहेगा, पाप पुण्य पे हावी होना धर्म कलेश रहेगा। अबला नार फिरे दुखियारी सदा कलेश रहेगा, दुनिया मुँह पे थूकेगी अब ना कुछ शेष रहेगा रे। दुनिया मुंह पे थूकेगी अब ना कुछ शेष रहेगा। मनवा दुखी हमेशा रहेगा, मनवा दुखी हमेशा रहेगा, बेल पाप की बोई रे। खुद रक्षक भक्षक बन गए और बढ़ लिए देशद्रोही। विक्रम सिंह इस तरिया देश का बेड़ा पार तरे को न्यारे, मुंह में राम बगल में छुरी बगला भगत मरे को न्याय। अरे पाप करण के आदि हो गए करते हुए डरे को न्यार, तेजपाल ज्यादा फलते न्यू के पाप की सजा भरे को न्या, कह तेजपाल ज्यादा फलते क्योंकि पाप की सजा भरे को न्या, किसी की शर्म करे को न्या, किसी की शर्म करे को न्या, या दुष्ट नीच निर्मोही रे, खुद रक्षक भक्षक बन गए और पर लिए देश। हाँ तो प्रिय सज्जनों, सभा को संबोधित करते हुए श्री राजनारायण जी की आंखों में आंसू आ जाते हैं और रोकर क्या कहते हैं। अरे दर्द भरी आवाज सुनी, दिल हो लिया डमाडोल, ओ हिड़की देख रोवण लागे, गई बैठ कालज में होल रे, गई बैठ कालज में होल। दर्द भरी आवाज सुनी, दिल होलिया डमाडोल, ओ हिड़की देख रोवण लागे, गई बैठ कालज में होल, गई बैठ कालज में होल। रोए राज नारायण वहां पे सुन के दुखिया की बाणी, डटे ते भी झाल डटे ना बहरान नोते पानी, डटे ते भी झाल डटे ना बहरान नोते पानी। दुष्टों ने करके मनमानी रे, दुष्टों ने करके मनमानी, दई गांठ मरम की खोल, ओ हिड़की देख के रोवण लागे, गई बैठ कालज में होल रे, गई बैठ कालज में होल।
जितने पापी दुष्ट अधर्मी कोन्या बख्शे जावेंगे, जैसा जिसने कर्म किया वैसा ही वो फल पावेंगे। जैसा जिसने कर्म किया वैसा ही वो फल पावेंगे। सिर धुन धुन के पछतावेंगे रे, सिर धुन धुन के पछतावे जब पिटे बुराई के ढोल। ओ हिड़की दे दे रोवन लागे, गई बैठ कालज में होल, गई बैठ कालज में होल। कट्ठे होके भर्ती हो गए जितने भी अत्याचारी, धर्म कर्म मर्याद भूल गए जितने थे अधिकारी। धर्म कर्म मर्याद भूल गए रे जितने थे अधिकारी। जो होती आज बहन तुम्हारी, जो होती आज बहन तुम्हारी, क्या कहते गंदे बोल। ओ हिड़की दे दे रोवन लागे, गई बैठ कालज में होल, गई बैठ कालज में होल। विक्रम सिंह सुन दुखी आत्मा सुखी रहना कोई, अबला की अजिया बेतार के तन लाज शर्म सब खोई। अबला की अज लाज तार के तन लाज शर्म सब खोई। तेज पाल तन स्याही रे धोई, तेज पाल तन स्याही धोई, जब खोली सबकी पोल। ओ हिड़की देख के रोवण लागे, गई बैठ कालज में होल, गई बैठ कालज में हो। हाँ तो प्रिय सज्जनों, यह केस साढ़े सात साल तक मेरठ में चलता रहा। वहां से बदली होकर बुलंदशहर में श्री दुबे जी के सामने पहुंच गया। एक दिन एक तारीख पर एक बागपत का एस एच ओ माया त्यागी से मिलता है और कहने लगता है कि बहन, जिस दिन आपके साथ ये कांड हुआ था उस दिन मैं वहां बागपत में नहीं था। उस समय थानेदार से क्या कहती है?
सुन ले मेरी बात सही, तेरे जोड़ती हाथ रही, तू करता टाल नजर नहीं आए। मैं क्या करूं, मैं क्या, मैं क्या करूं, मैं क्या। सुन ले मेरी बात सही, तेरे जोड़ती हाथ रही, तू करता टाल नजर नहीं आए। मैं क्या करूं, मैं क्या, मैं क्या करूं, मैं क्या। बार बार तुझे कहती भाई, बार बार तुझे कहती भाई, तूने साड़ी खोल बगाई, लाई कोन्या देर कती, लई वहां मैं घेर सती, सारे चंडाल नजर आए। मैं क्या करूं, मैं क्या, मैं क्या करूं, मैं क्या। हितेश नहीं कोई था अपना, हितैषी नहीं कोई था अपना, टूट गया पल भर में सपना। ऐसी घिरी बागपत में तन देखा नहीं आगपत में, होगा के हाल नजर आए। मैं क्या करूं, मैं क्या क्या करूं, मैं क्या। पकड़ के ले गया तू थाने में, पकड़ के ले गया तू थाने में, देखा था सादे बाणी में। बहकाने की बात नहीं, दिन था कोई रात नहीं, तेरे करे कमाल नजर आए। मैं क्या करूं, मैं क्या क्या करूं, मैं क्या। तेजपाल सिंह फिर न्यू बोली, तेजपाल सिंह फिर न्यू बोली, पिया के तूने मारी गोली, बंदी हुई टोली सबकी, विक्रम सिंह सच्चे रब की, होती प्रतिपाल नजर आए। मैं क्या करूं, मैं क्या क्या करूं, मैं क्या।
हाँ तो प्रिय सज्जनों, विपक्ष का वकील मलखान सिंह पूछता है कि तुमने उस समय माया त्यागी की डॉक्टरी या मुआयना क्यों नहीं किया? तो वहां पर डॉक्टर नीलम पंत खड़ी हुई थी। वो कहने लगी कि मैंने किया तो था, लेकिन मेरे ऊपर डी एस पी और ऊपर तक का दबाव था, इसलिए मैं कुछ नहीं कर सकी, और जो कुछ मैंने देखा था वो इस प्रकार से है।
जज साहब के सामी नीलम साप बतावण लागी, गवाह पेश करण की खातिर कसम उठावण लागी। गवाह पेश करण की खातिर कसम उठावण लागी। जज साहब के सामी नीलम साप बतावण लागी, गवाह पेश करण की खातिर कसम उठावण लागी, हो कसम उठावण लागी। गीता पे धर हाथ दिया और नीलम कसम उठाती, मैं कोन्या बोलूं झूठ मेरी से गंगे माता साथी। आठ सितंबर पाँच बजे माया मेडिकल में आती, मेरी बहना मुझे बचा ले हाय हाय डकराती। मेरी बहना मुझे बचा ले हाय हाय डकराती। मेरा कोई नहीं हिमाती कह के थोड़ा भय खावण लागी, गवाह पेश करण की खातिर कसम उठावण लागी, हो कसम उठावण लागी।
करा निरीक्षण जब माया का, हड़ते डोर लगाई, लत्ते कपड़े फटे गात के, सनी खून में पाई। इकतीस चोट मिली तन ऊपर, सहज सहज सहलाई। इतनी सुन के दुबे ने दांतों में कलम दबाई। इतनी सुन के दुबे ने दांतों में कलम दबाई। बाण समझ के माँ जाई फिर न्यू समझावण लागी, गवाह पेश करण की खातिर कसम उठावण लागी, हो कसम उठावण लागी। माया तलई पूछी हकीकत, मन में डरती डरती, ऊपर ते पड़ी दाब मेरे पे फिर बता के करती। नीलम की सुन के बातों ने कांपण लागी धरती। न्यायाधीश भगवान समझ के ये पेश मुकदमा करती। न्यायाधीश भगवान समझ के पेश मुकदमा करती। मन बचा ली मरती मरती शीश झुकावण लागी, गवाह पेश करण की खातिर कसम उठावण लागी, हो कसम उठावण लागी। दुबे जी इंसाफ मांगती तुम्हें भगवान समझ के, उन दुष्टों को दंड दियो पक्के हैवान समझ के। शीशपाल की लियो गवाही तुम मलखान समझ के, तेजपाल ने माफ कियो बालक नादान समझ के।
तेजपाल ने माफ कियो बालक नादान समझ के, रामचंद्र गुरु ज्ञान समझ के शिक्षा पावन लागी, गवाह पेश करण की खातिर कसम उठावन लागी, हो कसम उठावन लागी।
नीलम पंत की दुख भरी कहानी सुनकर दुबे जी हैरान रह गए और फिर माया त्यागी के वकील से पूछते हैं तो वकील क्या कहता है।
आए से तेरे पास लाज रखे भारी रे, तुम्हें करना से इन साप सुनो न्याकारी। आए अरे आए से तेरे पास लाज रखे भारी रे, तुम्हें करना से इन साप सुनो न्याकारी रे, तुम्हें करना से इन साप सुनो न्याकारी। दलील खड़े हैं हम दो पक्षों के त्यारे वकील खड़े हैं। माया त्यागी संग केर अनिल खड़े हैं। मुलजिम जैसे कर दिए सील खड़े हैं रे, मुलजिम जैसे कर दिए सील खड़े हैं। आया आज थरे अख्तियार बात सुनो सारी रे, तुम्हें करना से इन्हें साप सुनो न्याकारी रे, तुम्हें करना से इन्हें साप सुनो न्याकारी।
आई अरे चाली थी घर से खुश हो माया त्यागी, अपने साजन के साथ बागपत आगी। इन दुष्टों ने लई घेर फेर निर्भागी करी, चौराहे पे नगन कली घबरागी रे करी, चौराहे पर नगन कली घबरागी। आय अरे रोवे थी वा बेबस दे किलकारी रे, तुम करुणा से इन साप सुनो न्याकारी रे, तुम करुणा से इन साप सुनो न्याकारी। आय फिर लीला छील सुहाग मारे के गोली, बह रही रे खूने की धार आंखें जब खोली। लई देखे पिया की लाश भरे थी कोली, वहाँ खा के गिरी रे पा छाड़ छुटी सब रोली रे, वहाँ खा के गिरी रे पा छाड़ छुटी सब रोली। आय अरे आया ना कोई पास खड़ी डके रारी रे, तुम्हें करना से इन साप सुनो न्याकारी रे, तुम्हें करना से इन साप सुनो न्याकारी।
आय फिर आया था जगबीर पास में वाके माँ या की इज्जत देख गिरा घास खा के, मार लगाई ले गई पुलिस उठा के, शीश पाल दइए सुना रे बिपता गा के रे, शीश पाल सुना दई बिपताए तने गा के। आय लिखे तेज पाल ये बिपता कलम तुम्हारी रे, तुम करना से इन साप सुनो न्याकारी। आय अरे आए से तेरे पास लाज रख मारी, तुम करना से इन साप सुनो न्याकारी रे, तुम करना से इन साप सुनो न्याकारी।
हाँ तो प्रिय सज्जनों, श्री विष्णु दत्त दुबे जी ने जब दोनों पक्षों के वकीलों की बात सुनी तो इस प्रकार कहते हैं।
हेरे आज तलक जो बीत्या से और करया किसी ने पाप, मैं सही फैसला दूंगा रे इन नहीं करूंगा माफ। आज तलक जो बीता से और करया किसी ने पाप, सही फैसला दूंगा रे इन नहीं करूंगा माफ।
अरे जैसा कोई पाप करेगा अरे वे सब आगे ही दंड भरेगा। आ वे सब आगे ही दंड भरेगा, खुद अपने आप मरेगा रे, खुद अपने आप मरेगा रे वाह। करके पश्चाताप में सही फैसला दूंगा रे, नहीं करूंगा माफ। आज तलक जो बीता से और करया किसी ने पाप में सही फैसला दूंगा रे, नहीं करूंगा माफ। जब से ये मुकदमा पेश किया से सुन के दुखी रे मेरा जिया से रे, सुन के मेरा दुखी जिया से, ये मन में धार लिया से रे, ये मन में धार लिया से, मन कर ईश्वर का जाप में सही फैसला दूंगा रे, नहीं करूंगा माफ। आज तलक जो बीता से और करया किसी ने पाप में सही फैसला दूंगा रे, नहीं करूंगा माफ। आज फैसला मैं आप करूंगा, ओ नहीं मैं किसी न माफ करूंगा। हिरण्य बोलिया नहीं मैं किसी न माफ करूंगा, अरे सच्चा इंसाफ करूंगा रे मैं सच्चा इंसाफ करूंगा, जिसका पाप उसी का बाप, मैं सही फैसला दूंगा रे इन नहीं करूंगा माफ। आज तलक जो बीता से और करया किसी ने पाप, मैं सही फैसला दूंगा रे इन नहीं करूंगा माफ। फिर दोनों ओर की देख गवाही, फिर दूबे ने कलम उठाई, आर दूबे ने कलम उठाई, कर तेज पाल कविताई रे कर तेज पाल कविताई, जजमेंट लिखा था साफ, मैं सही फैसला दूंगा रे इन नहीं करूंगा माफ। आज तलक जो बीता से और करा किसी ने पाप, मैं सही फैसला दूंगा रे इन नहीं करूंगा माफ। हाँ तो प्रिय सज्जनों, जज साहब दुबे जी ने यह फैसला दिया कि कुछ अत्याचारों को जेल भिजवा दिया और कुछ अत्याचारों को फांसी। तो इसके बाद में माया त्यागी कहती है कि जज साहब, मैं आपको भगवान समझ के एक सवाल और उठाती हूं। ये समाज की जितनी बुराइयां और मजाक है, इससे मुझको बहुत डर लगता है। तो जज साहब से क्या कहती है?
हौसला उदास हो गया, बेअकला में बास हो गया, आबरू का नाश हो गया पिता तेरे बिना। हौसला उदास हो गया, बेअकला में बास हो गया, मेरी आबरू का नाश हो गया पिता तेरे बिना। कदे लगुतरे कोन्या चट्टा, सुन के लोग करेंगे ठट्ठा, आ सुन के लोग करेंगे ठट्ठा। बट्टा लगे बाहर लिकड़ जा, मेरे पिता की आब बिगड़ जा, कड़े कबूतर बढ़ जा सुने घेरे बिना। हौसला उदास हो गया, बेअकला में बास हो गया, आबरू का नाश हो गया पिता तेरे बिना। लाग्या हरी चरी में मुख, हो गया मेरी खेती का नीरुख, हो हो गया मेरी खेती का नीरुख। ये दुख मोटे हैरान करेंगे, रंज मोटे बेरान करेंगे, ये झोटे नुकसान करेंगे रे बिना। हौसला उदास हो गया, बेअकला में बास हो गया, मेरी आबरू का नाश हो गया पिता तेरे बिना। ये सत तोड़े कम जात, आबरू मेरी तेरे से हाथ, आ आबरू मेरी तेरे से हाथ। एक और बात जरूरी करिए, चाहे कितनी मजबूरी करिए, अपना फैसला इबे न करिए कहे मेरे बिना। हौसला उदास हो गया, बेअकला में बास हो गया, मेरी आबरू का नाश हो गया पिता तेरे बिना। सतगुरुआ का सच्चा पाला, के चंदगी राम बघाने आड़ा, आ के चंदगी राम बघाने आड़ा। चाला होया जवाब जासे, गावणिया की आब जासे, रागणी खराब जासे फेरे बिना। हौसला उदास हो गया, बेअकला में बास हो गया, मेरी आबरू का नाश हो गया पिता तेरे बिना। हौसला उदास हो गया, बेअकला में बास हो गया, आबरू का नाश हो गया पिता तेरे बिना।
हाँ तो प्रिय सज्जनों, अदालत में साबूत पेश किए गए, उनको देखकर इस कांड ने दुबे जी के दिल को झकोर दिया और फैसला इस प्रकार देते हैं।
अरे कहने लगे दुबे जी, फैसला सभी के समी आप करूंगा, नहीं मैं पाप करूंगा। कहने लगे दुबे जी, फैसला सभी के समी आप करूंगा, नहीं मैं पाप करूंगा। दुबे जी ने फाइल खोली, हाथ में उठाया केस, खचा खचा दौलत भर गई, मुलजिम हुए सारे पेश। धर्मराज के स्वरूप दिख रहा, मन में ना दया कल। खड़ी थी चौकर्दे पर जा अदालत के चारों ओर, सुनना ना किसी की कोई, मचा रहे भारी शोर। कटघर के में मुलजिम देखे दुबे जी ने किया गौर, कटघर के में मुलजिम देखे दुबे जी ने किया गौर। सहने लगे दुख दुबे जी, धर्म की तराजू में सही नाप करूंगा, नहीं मैं पाप करूंगा। कहने लगे दुबे जी, फैसला सभी के समी आप करूंगा, नहीं मैं पाप करूंगा। एक तरफ श्री दुबे जी के पास में वकील खड़े, माया त्यागी के संग भाई के केर अनिल खड़े, मुख सामी मुलजिम सारे बने हुए सील खड़े। मन में सोचे न्यायाधीश सजा है, ऐसा पाप होगा जैसी सजा मिलेगी उसको, जैसा जिसका पाप होगा। दुबे जी ने लिखा कलम ते कोई नहीं माफ होगा, दुबे जी ने लिखा कलम कोई नहीं माफ होगा। लिखाने लगे दुबे जी, अपनी कलम ते ये इंसाफ करूंगा, नहीं मैं पाप करूंगा। कहने लगे दुबे जी, फैसला सभी के सामी आप करूंगा, नहीं मैं पाप करूंगा। सुनने को बेताब सभी जितने शहर गांव वासी, काशीराम सुबह साथ में आनंदगिरी बदमाशी, शिव कुमार राकेश रामगिरी इन छहों को लिख दी फांसी। दुबे जी ने सबके सामी खोल के सुना दी सारी, इन छहों को फांसी लिख दी हाथ में उठा के डारी। आजीवन की जेल सजा जितने बाकी अत्याचारी, आजीवन की जेल सजा जितने बाकी अत्याचारी। पढ़ाने लगे दुबे जी, जैसा जिसका पाप है उसी का मैं पाप करूंगा, नहीं मैं पाप करूंगा। कहने लगे दुबे जी, फैसला सभी के सामने मैं आप करूंगा, नहीं मैं पाप करूंगा। शरावती प्रजा सारी दुबे जी को दे धन्यवाद, जुग जुग जियो तुमने कारी सारा किया तुमने इंसाफ। तेजपाल तेरे गांव बूढ़ा की जिला सही गाजियाबाद। क्या विक्रम सिंह मत ना फंसियो ऐसे बुरे फैल में, इन सारों को मिला नतीजा आज की के खेल में। आज सारे पड़े पापी आगरे की जेल में, आज सारे पड़े पापी आगरे की जेल में। जाने लगे दुबे जी, आठों में किसी को ना मैं माफ करूंगा, नहीं मैं पाप करूंगा। कहने लगे दुबे जी, फैसला सभी के सामने आप करूंगा, नहीं मैं माफ करूंगा।